हेलो दोस्तो नमश्कार इसको भी फॉलो कर सकते हो लिंक उपर आए बटन पर या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी सो दोस्तो वापस हम लोग यहाँ पर आ चुके छोटी सी फॉर्मेलिटी के और मतलब आप सभी लोग को पता है कि यहाँ पर यह जो हफता है तो कोई भी छुटी यहाँ पर होने वाली नहीं है मतलब लगातर बाजार पार्च दिन यहाँ पर चलने वाला है सो अभी हम लोग आ जाते एक एक इंपोर्टन खबरों के और जैसे कि अगर हम लोग बात करें सबसे जादा इंपोर्टन अगर कोई कल के दिन के लिए खबर रहेगी तो वो रहने वाला है कि रिलाइंट्स इंडस्ट्री के जो नंबर्स है उसके उपर बाजार कैसे रियक्ट करता है वो हम लोग को देखना है तो आप सब लोग को यहाँ पर पता है रिलाइंट्स अच्छा कासा वेटेज देता है निफ्टी फिफ्टी को रिलाइंट्स जिस दाइरे में चला जाएगा पॉसिबिलिटी है कि मार्केट को भी वो उस मोड पे लेके जा सकता है तो अभी सबसे इंपोर्टेंट चीज कल के दिन के लिए रहने वाला है रिलाइंट्स इंडस्ट्री क्योंकि बाजार यहाँ पे नंबरिंग के हिसाब से अपना रियक्शन देने वाला है डैन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो second important news रहने वाली है auto sector से related आप सबी लोग को यहाँ पे पता है कि में मन्त की शुरुआत यहाँ पे हो चुकि यह एप्रिल मन्त खतम हो चुका है सो sales के numbers monthly sales के number auto के सामने आने वाले इसका भी मैं एक separate video बना चुका हूँ देखा जाए तो वो commercial vehicles commercial vehicle मतलब heavy truck, tempos, buses ऐसे जो vehicles है उनके sales में possibility यह गिरावाट होने से related क्योंकि आप सबी लोग पता है जगे जगे पे lockdown लगते वे देखने के मिला है अलग-अलग जगे पे plants close होते वे देखने के मिला है manufacturing plants जो थे वो बंद होते वे देखने के मिला है तो सबसे ज़्यादा commercial vehicle यहापे badly impact होने के chances ज़्यादा है यह reports के जरीए news सामने फिलाल आ रही है हकीकित क्या रहेगी वो तो अभी हम लोग को यहापे जो data सामने आएगा auto sales का हर एक company का अपना-पना वो देखने के बाद ही पता चल जाएगा सो दोस्तो यह है second important news जिसको note करके हम लोगों ने आपे आगे बढ़ना है third important news की अगर में आपे बात करो तो आप सबी लोग को यहापे पता है election yes, इंडिया की अगर में बात करो तो आप सबी लोग को पता है election को कितना importance दिया जाता है right, देना तो जरूँ चाहे बट फिलाल की situation आप सबी लोग को पता है हलाकि उससे related कोई बात करने का अर्थ नहीं क्योंकि already सब कुछ यहापे चीज़े हो चुकिए so अभी इंतजार करना है इसी से related आप सबी लोग को पता है counting यहापे शुरू भी हो चुकिए 5 states, yes दो फाइफ स्टेट में हम लोग को election यहापे देखने को मिल रहा है and उसी का outcome भी हम लोग को यहापे देखने को मिलने वाला है so definitely अगर हम लोग बात करें तो बाजर 5 states से related जो भी outcome रहेगा उससे related भी थोड़ा बहुत तो यहापे react जरूर करेगा so इसके उपर भी हम लोग कह सकते कि कल के दिन में थोड़ा बहुत बाजर में contribution मतलब हम लोग को देखने को भी मिल सकता है so दोस्तो third news के बाद अभी हम लोग आने वाले fourth important news के और and बहुत ही positive news है दोस्तो GST का collection दोस्तो record तोड़ दिया GST के revenue की अगर हम लोग बात करे 1.41 lakh करोड अगर हम लोग April मन्त की अगर हम लोग बात करे क्या गजब का data हम लोग को यहापे देखने को मिला है मतलब हम लोग कह सकते कि एक time पर हम लोग कह सकते कि yes definitely because of COVID कि यहापे economic की उपर pressure आ रहे GST का revenue लगातार बढ़ते जा रहे है इसका हम लोग अगर एक थोड़ा सा contribution अगर दे दे तो हम लोग शायद से इसको online की और जो performance यहापे बढ़ते वे देखने को मिल रहे है उसको भी यहापे थोड़ा support मतलब इसका reason कि इतना यहापे हो कैसे रहे offline तो सारे businesses बंद है तो फिर ही इतना collection कैसे तो बहुत सारे जो online businesses हम लोग को grow होते वे देखने को मिल रहे है उसके कारण हम लोग यहापे कह सकते कि GST का revenue आप देख सकते revenue तो रोक नहीं रहा है बहुत ही अच्छी तरी किसी है और record तोड़ दिया है यह भी हम लोग यहापे कह सकते जो कि हम लोग को Saturday के दिन ही यह data release होते वे यह आपे देखने को मिला था सो जरू हम लोग कहेंगे कि यह एक positive news है जिसके चलते बाजार को थोड़ी बहुत help जरूर होगी सो दोस्तों अभी हम लोग आ जाते next fifth number के important news के और and वो है earning earning मतलब quarter 4 के result आप सबी लोग को बता है पिछले हफते भी बहुत ज्यादा number थे इस हफते भी बहुत ज्यादा मेनत करनी पड़ने वाले क्योंकि 125 company के numbers यह आपे release होने वाले है मतलब मे मन्त के first week मतलब इसी मन्त की week की आपे बात हो रही है सो definitely हम लोग कह सकते हैं इसमें अगर आप लोग बड़े नाम धुणना चाहते हो तो यह देखें कोटक महिंद्रा बैंक है SBA Life है अदानी पोर्ट है Tata Steel Hero Motor है HDFC Ultra Tech Cement जो की Nifty 50 के stocks है सो definitely हम लोग यहां पे कह सकते हैं यह भी हफता बहुती सुपर डूपर यहां पे busy रहना वाला है सो अगर in the case कोई भी portfolio का share मतलब आपके जो portfolio है उसमें अगर कोई share यहां पे इस वक्त नंबर दिखाने वाल है सो जरूर उसको study करना है उसको छोड़ना नहीं बहुत सार लोग study करते हैं नहीं छोड़ देते डेफिनेटल स्टड़ी करना है और उसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं तो और भी बहुत सारे stock आपको देखने को मिलेंगे गोदरेच properties है उसी के साथ टाटा chemicals है वरुन beverages है उसी के साथ अदानी total gas है L&T infotech बहुत सारे company के नंबर से दोस्तों यह list खतम नहीं होगी 125 company मतलब आप अंदाजा लगा सकते हैं अदानी power से लेके अगर हम बात करें तो डाबर इंडिया CSB bank DCB bank Avenue super mart DMART, IDFC, First Bank, Thyrocare कितने सारे companies है दोस्तों इसलिए मैं request करूँगा दोस्तों जितना हो सके खुद से result पढ़ने की कोशिश की जाए गलत तो गलत सही क्योंकि 125 companies को में अगर practically cover करने जाओ तो difficult रहेगा जितना हो सके मैं कोशिश तो कर रहा हूँ बट आप लोगों ने भी अपने साइट से contribution यहाँ पर ज़रूर देना चाहिए तो दोस्तों ये भी हफ्ता मतलब जबरदस्त यहाँ पर रहने वाले हैं अगर हम लोग बात करें तो result के हिसाब से बड़े बड़े company के numbers यहाँ पर आने वाले हैं दोस्तों अगर हम लोग बात करें number six important news और वह कोरोना वाइरस यह दोस्तों इसको मैं अभी first नहीं रखता हूं क्योंकि अभी हम लोग बाकी news के और भी focus रखते हैं बट कोवीड को ignore नहीं किया जा सकता क्योंकि अगर every day की बात करें दोस्तों new record हम लोगों को यहाँ पर hit हो हो जाते तो फिर बाजार के लिए यह बहुत ही जादा negative खबर हो सकते हैं ऐसे आरजे ने बतायता है ऐसा क्यों कि obviously इतने cases बढ़ेंगे तो फिर बड़े lockdown की expectation हम लोग यहाँ पर रख सकते हैं right फिलाल अगर हम लोग यहाँ पर बात करें दोस्तों तो मैं आपको एक point बहु होती जादा घिरे रहते हैं मतलब एक सही न्यूज आप लोगों को convince करके बतानी पड़ती है यह सही न्यूज है बट फेक न्यूज मतलब आग की तरह फिलती है तो याद रखें नेशन वाइड लोग डॉन से रेक्टेड जो भी न्यूज यहाँ पर आ रहे थी सरकार ने officially Twitter handle से भी बता है कि वह फेक न्यूज है हम लोगों ने अल्रेड है कि कोई भी यहाँ पर नेशन वाइड लोग डॉन अभी लगने वाला नहीं है जो भी लोग डॉन लगेगा वह स्टेट वाइड ही यहाँ पर लगने वाला है तो वह फेक न्यूज है यह सबसे पहले याद के पास आती है तो उसको cross examination करो इसा directly believe आप लोगों ने करना नहीं चाहिए अभी हम लोग आ जाते हैं वापस covid से related अगर में बात करू तो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर जो इंडिया की में बात करो तो चार लाक से भी जादा cases यहाँ पर अभी इंडिया report यहाँ पर उसी के साथ साथ देखा जाए तो recovery भी side में हम लोगों को होती वे देखने को भी मिल रही है बट जरू हम लोग कहेंगे कि यहाँ पर अगर cases ऐसे बढ़ते रहे तो जो recovery rate है वो अभी हम लोगों का जो एक time पर बहुत ही solid था वो अभी 82% के भी below जाते वे देखने को मिला है तो यह जो data है वो definitely कोई encouraging मतलब बाजार को encourage करने वाला data नहीं ज़रूर बाजार के लिए आगे जाके दिक्कत पेदा कर सकता है then दोस्तों अगर हम लोग यहापे बात करें number 7 बहुत ही ज़्यादा important है आप सभी लोग को पता है यहापे अलग-अलग PMI का data यहापे आता रहता है उसी के साथ अगर हम लोग बात करें BOT balance of trade का भी अगर हम लोग April month अभी खतम यहापे हो चुका है तो उसी का जो data है कल के दिन ही मंडे के दिन ही हम लोग को release होते वे देखने को यहापे मिलने वाला है manufacturing का अलग होता है उसी के साथ अगर हम लोग यहापे बात करें तो थोड़ा bank का भी data हम लोग देखेंगे मतलब deposits and the bank loan growth से related जो भी जो data सामने हापे आएगा April 23rd और उसी के साथ आथ foreign exchange results का भी जो weekly data रहता है right 38th April जो close हुआ है वो भी हम लोग को Friday की दिन इसी हफ़ते Friday की दिन release होते वे यहापे देखने को मिलने वाला है तो उसके ओपर भी आप लोगोंने focus बना के रखना है देन दोस्तों अगर number 8 की अगर बात करें सिफ update के इसाब से आप सबी लोग को यहापे पता है power grade invite का IPO हम लोग को थर्ड में तक open रहते वे देखने को मिलने वाला है 27% तक अभी तक वो subscribe यहापे हो चुका है यह सिफ update देना था news number 8 सिफ आपको याद रहना चाहिए तो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके next important news के और जो कि आप लोग यहापे कह सकते news number 8 और फिर 9 भी कह सकते foreign investor तो इस मन्त की जो शुरुआत हुई है foreign investor ने वापस हम लोग को लगबग मतलब पैसा निकालते वे अक थी हम लोग को यहापे देखने को मिल रही है बट उस लेवल का देखने को नहीं मिल रहा है जिस लेवल के मतलब हम लोग कहते ना जबरदस विड्रावल यहापे आना चाहिए अगर आना शुरू हो जाएगा तो definitely उनको यहापे एक रीजन मिल जाता है ऐसा तो कभी होगा ने वह lifetime रहनी वाले कभी ना कभी वह profit booking करेंगे वापस वह कभी ना कभी पैसा यहापे रीइन्वेस्ट भी करने वाले हैं तो foreign investor का data के बाद अभी हम लोग यहापे आना चाहिएंगे Crude oil के prices के उपर जहापे आप लोग देख सकते Brent की अगर मैं बात करू 66 उसी range में देखने को मिल रहा है WTIB उसी 62, 65, 70 के ही range में फिलाल यहापे देखने को मिल रहा है Crude का जादा बढ़ना भी आप सबी लोगों को पता है इंडिया की हिसाप से जादा अच्छा बात नहीं होता है क्योंकि हम लोग import करते राइट जरू हम लोग के सकते हैं अभी भी stable यहापे नजर आ रहा है Then अगर हम लोग बात करें gold, gold भी फिलाल 50 के ही आसपास हम लोगों को देखने को मिल चुका है So gold के लिए हमेशा जो मेरा dialogue रहता है अगर किसी ने निवेश किया होगा जरू आप लोग continue कर सकते हो Then अगर हम लोग बात करें dollar to INR तो अभी भी हम लोग के सकते हैं जो dollar ने recovery दिखाए थी बीच में जो suddenly appreciate हुआ था dollar वो बहुत ही मतलब जबरदस हुआ था So इसके चलते भी हम लोग के सकते हैं dollar index जैसे में आप लोग को बताता हूँ कि इसके चलते भी foreign investor को एक अच्छे कासे reasons यहापे मिल जाते हैं So फिलाल अगर हम लोग बात करें अभी भी देखा जाए तो dollar उतना strong नहीं है मतलब overall strong रहता है बट अगर हम लोग performance wise बात करें रहें dollar में लगातार हम लोग को गिरावट डेखने को मिले usually ऐसा होता नहीं है अगर हम लोग यहापे कहींगे 10 में से एक भार कभी ऐसा होगा राइट क्यूंकि usually देखा जाए तो dollar हम लोग को हमेशा strong ही नजर यहापे आते वे देखने को मिलता है यह देखे 5 साल की बात करें So appreciation ही dollar में जादा होता है अगिंस द इंडियन रुपी So फिलाल अगर हम लोग बात करें तो अभी भी dollar यहापे थोड़ा बहुत जिस level से वो भागना चाहिए उस level से नहीं बाग रहे है इसके कारण हम लोग कह सकते हैं यहापे कि dollar में अभी भी थोड़ी बहुत कमज़र यहापे बनी हुई है Then अगर हम लोग बात करें option chain थोड़ा सा formalities कर लेते हैं जैसी कि अगर मैं यहापे देख लेता हूँ तो यहापे जो फिलाल जो लेवल से यहापे बन रहे है ठीक है 14600 ए 14500 पे हम लोग को यहापे support लेवल देखने को यहापे मिल रहा है यह अगेन कहना चूंगा यह FN जो ली देखने को मिल जाते हैं एंड वैसे ही सेम हो रहा है यहापे 14700 देन 800 एंड अगर कहो तो 14900 बहुत ही स्ट्रॉंग रसिस्टन लेवल का काम यहापे करने वाला है सो उसी रेंज में हम लोगों को फिलाल बाजार काम करते हैं देखने को मिलेगा बट हमेशा condition चलती र बाउंस यहापे चलते रहेंगे आज 14500 14600 15000 की बात हो रही है कभी तो जाके 20-25000 की भी बात यहापे होने वाली है सिर्फ नौलेज के सबसे इन चीजों को यहापे मैंने कवर किया है सो आए पशा करता है दोस्तों आपको आज के वीडियो अच्छा लगा होगा तो जरूर मिटिंगा रर्निक सुदे तब तक के लिए बाई बाई